देखिए, मिसाल कायम करने के लिए अपना रास्ता स्वयं बनाना पड़ता है। देखिए, आज का जो हमारा वीडियो है ये केंद्रीय बजट 2023-24 पर फोकस्ड होगा और इस वीडियो से आपके बजट के सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे और डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आज आपके टोटल 50 प्लस प्रश्न जो है तैयार होंगे बजट से संबंधित और अन्य प्रश्नों से संबंधित, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपको बता दूं कि कल मैंने जो है जनवरी 2023 का जो मंथली करंट अफेयर का वीडियो है इसको अपलोड कर दिया था और ये वीडियो केवल 50 मिनट का है और 50 मिनट में आप केवल पूरे महीने का रिवीजन कर सकते हैं, यानी कम समय में अधिक पढ़ाई कर सकते हैं। तो आप उस मंथली करंट अफेयर के वीडियो को देख लीजिएगा और उसकी PDF भी उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। बाकी वार्षिकांक वगैरह की जो है वीडियो मैंने बनाई दी थी और आपको बता दिया था कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वार्षिकांक के PDF की लिंक भी मिल जाएगी। तो चलिए आज के वीडियो को हम शुरू करते हैं, देखते हैं बजट से संबंधित कौन-कौन से तथ्य जो है आपको याद करने पड़ेंगे जो कि आपके एग्जाम में आएंगे। देखिए, पहला प्रश्न हमारा ये है कि केंद्रीय बजट 2023 में भारतीय रेलवे के लिए कितने लाख करोड़ रुपए की पूंजी परिव्यय आवंटित की गई है। तो देखिए, बजट 2023-24 के लिए जो है भारतीय रेलवे के लिए टोटल 2.40 लाख करोड़ रुपए की पूंजी परिव्यय आवंटित की गई है। देखिए, हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने जो है संसद में बजट को पेश किया और केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने केंद्रीय बजट 2023-24 में भारतीय रेलवे के लिए कुल 2.40 लाख करोड़ रुपए की पूंजी परिव्यय आवंटित की। और देखिए, आपको बता दूं ये अब तक का सर्वाधिक परिव्यय वित्त वर्ष 2013-14 में जो है किए गए परिव्यय का लगभग 9 गुना है, यानी कि 2013-14 में सबसे अधिक जो है बजट परिव्यय लाया गया था रेलवे के लिए और उस 13-14 के वित्तीय वर्ष का 9 गुना अधिक है इस बार 2023-24 का जो बजट परिव्यय है रेलवे के लिए। ये बहुत ही खास पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। देखिए, ये नरेंद्र मोदी सरकार की 2.0, देखिए 2.0 इसलिए कहा गया है क्योंकि दूसरी बार पीएम मोदी की सरकार बनी थी 2019 में, ठीक है। तो ये नरेंद्र मोदी 2.0 सरकार का आखिरी पूर्ण बजट है क्योंकि अगले साल चुनाव होंगे 2023 में लोकसभा के। देखिए, वर्ष 2023-24 की बजट घोषणा के से मध्यम वर्ग के एक बड़े वर्ग को लाभ होने की संभावना है, जैसे कि रेलवे के द्वारा यात्री टिकट या फिर माल भाड़े में वृद्धि की संभावना नहीं है। यानी कि इस बार रेल टिकट में जो वृद्धि होगी उसका जो भाड़ा वगैरह है तो वो भाड़ा भाड़े में वृद्धि नहीं होगी, माल ढुलाई के भाड़े में भी वृद्धि की संभावना नहीं है। इस बार का जो बजट है उसको देखते हुए ऐसा प्रतीत हो रहा है। देखिए, निर्मला सीतारमण का जो ये पांचवा बजट है इसमें खास बातें क्या हैं।
देखिए, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अभी हाल ही में बजट पेश करते हुए कहा कि केंद्र सरकार फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए पूंजीगत व्यय को बढ़ाकर 10 लाख करोड़ रुपए यानी कि 10 ट्रिलियन रुपी करेगी। याद रखिएगा कि फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए पूंजीगत व्यय को बढ़ाकर कितना किया जाएगा, 10 लाख करोड़ रुपए यानी कि 10 ट्रिलियन रुपए। और यहाँ पे सबसे खास बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान सुनिएगा कि केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वित्त वर्ष 2023-24 के लिए कुल पैंतालीस दशमलव तीन शून्य तीन लाख करोड़ रुपए खर्च का बजट इन्होंने अभी हाल ही में पेश किया। यानी कि हम कह सकते हैं कि दो हज़ार जो तेईस चौबीस का वित्तीय वर्ष होगा, इसमें कुल कितने रुपए खर्च किए जाएंगे, कुल पैंतालीस दशमलव शून्य तीन लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे विभिन्न योजनाओं पे। तो आइए देखते हैं इतना पैसा किन किन योजनाओं पे खर्च होगा और कितना कितना खर्च होगा। देखिए, संसद का जो बजट सत्र है ये 31 जनवरी 2023 को राष्ट्रपति के अभिभाषण के साथ शुरू हुआ और इसके पहले मैंने बताया था कि 26 जनवरी को इसका हलवा सेरेमनी किया गया था। देखिए, इकतीस जनवरी 2023 को राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद 2022-23 के लिए आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया था, यानी कि इकोनॉमिक सर्वे पेश किया गया था। और अगले वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए वार्षिक बजट तैयार करने की औपचारिक कवायद जो है ये 10 अक्टूबर को ही शुरू हो गई थी। और देखिए, ये जो है निर्मला सीतारमण का पांचवा बजट है, याद रखिएगा। इन्होंने अब तक चार बार पहले और इस बार जो पांचवा बार बजट पेश किया है, तो इसको मिलाकर जो है कुल पांच बजट इन्होंने पेश किया है, ठीक है। तो ये इनका पांचवा बजट था जिनको जिसने जिस बजट को इन्होंने संसद में पेश किया। देखिए, इसके पहले संसद में पेश किए गए आर्थिक सर्वेक्षण में कहा गया कि आने वाले वित्तीय वर्ष 2023-24 में भारत की जीडीपी 6 से 6.8% की सीमा में बढ़ने की उम्मीद है और ये ग्रोथ इस वर्ष में अनुमानित 7% और 2021-22 में 8.7% की तुलना में है। तो इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए, यहाँ पे सरल शब्दों में जो पॉइंट्स मैं आपको दे रहा हूँ उसको नोट कर लीजिएगा कि जो budget 2023 है तो इसमें जो है किस मंत्रालय को कितना पैसा मिलेगा, ठीक है, डेवलपमेंट के लिए। तो देखिए, रक्षा मंत्रालय को budget 2023-24 में कुल पाँच दशमलव नौ चार लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं और सड़क परिवहन और राजमार्ग के लिए कुल दो दशमलव सात शून्य लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। और रेलवे के लिए मैंने बताया ही कि आपको दो दशमलव चार एक लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। और उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण के लिए जो है दो दशमलव शून्य छः लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। गृह मंत्रालय को जो है एक दशमलव नौ छः लाख करोड़ रुपए मिले हैं अपने खर्च के लिए। और रसायन और उर्वरक मंत्रालय को जो है एक दशमलव सात आठ लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं खर्च के लिए 2023-24 के वित्तीय वर्ष में। और 2023-24 के वित्तीय वर्ष में ग्रामीण विकास मंत्रालय को एक दशमलव छः शून्य लाख करोड़ रुपए आवंटित हुए हैं और कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय को कुल एक दशमलव दो पाँच लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। तो ये आवंटन याद रखिएगा किस मंत्रालय को कितना पैसा मिला है खर्च करने के लिए 2023-24 के वित्तीय वर्ष में। और बजट से संबंधित और भी प्रश्न हमारे हैं, उनसे हमारा और भी पॉइंट क्लियर हो जाएगा। देखिए, प्रश्नों के रूप में मैंने इनको इसलिए कर दिया है ताकि एग्जाम में सेम टू सेम आपको ऐसे प्रश्न मिल जाए और आप आसानी से आंसर टिक करके सफलता प्राप्त करें। यहाँ पे बात हो रही है अगले प्रश्न में कि micro small and medium enterprises के लिए ऋण गारंटी योजना को नवीकृत करने के लिए बजट में कितने करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। तो देखिए, जो micro small and medium enterprises है, इसके लिए ऋण गारंटी योजना को नवीकृत करने के लिए बजट में कुल 9000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। देखिए, 9000 करोड़ रुपए के साथ इस नवीकृत योजना को 1 अप्रैल 2023 से शुरू किया जाएगा और इससे अतिरिक्त 2 लाख करोड़ रुपए के अतिरिक्त समपार्श्विक मुक्त ऋण यानी कि कोलेटरल फ्री गारंटेड क्रेडिट संभव हो पाएगा। तो याद रखिएगा, एमएसएमई के लिए ऋण गारंटी योजना को नवीकृत करने के लिए बजट में टोटल 9000 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। याद रखना पड़ेगा इस आंकड़े को क्योंकि एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए, केंद्रीय बजट 2023-24 में विभिन्न योजनाएँ जो खास खास हैं उनके लिए कितने रुपए का बजट का प्रावधान किया गया है ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे बहुत सारे प्रश्न आपके तैयार होंगे। देखिए, उच्च मूल्य वाली बागवानी फसलों के लिए रोग मुक्त गुणवत्तापूर्ण रोपण सामग्री की उपलब्धता को बढ़ावा देने के लिए कुल 2200 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ आत्मनिर्भर स्वच्छ पौधा कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। यानी कि आत्मनिर्भर स्वच्छ पौधा कार्यक्रम शुरू किया जाएगा, इसके लिए 2200 करोड़ रुपए का जो है परिव्यय दिया गया। और देखिए, 2014 से स्थापित मौजूदा एक मेडिकल कॉलेजों के साथ को लोकेशन में एक नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएँगे। यानी कि 2014 से पीएम मोदी ने अब तक जो है एक मेडिकल कॉलेजों की स्थापना की है, तो उनके को लोकेशन में कुल एक नए नर्सिंग कॉलेज भी स्थापित की करेगी मोदी सरकार। और देखिए, केंद्र सरकार अगले तीन वर्षों में कुल साढ़े तीन लाख आदिवासी छात्रों की सेवा करने वाले 740 एकलव्य मॉडल आदिवासी विद्यालयों के लिए कुल अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षकों और सहायक कर्मचारियों की भर्ती करेगी। यानी कि अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, टीचर बनना चाहते हैं, तो आप जो है इंतज़ार करते रहिए इस अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षकों की वैकेंसी का, जो कि केंद्र सरकार ने कहा है कि ये जो है एकलव्य मॉडल आदिवासी विद्यालयों के लिए जो है ये भर्ती करेगी कुल अड़तीस हज़ार आठ सौ शिक्षकों और सहायक कर्मचारियों की।
और देखिए पीएम आवास योजना के लिए परिव्यय को छियासठ परसेंट बढ़ाकर कुल उनहत्तर हज़ार करोड़ रुपए कर दिया गया है। और देखिए रुपए का पूंजी परिव्यय रेलवे के लिए दो दशमलव चार शून्य लाख करोड़ रुपए प्रदान किए हैं, किए गए हैं, जो कि अब तक का सबसे अधिक परिव्यय है। और 2013-14 के वित्तीय वर्ष में किए गए परिव्यय का लगभग ये नौ गुना है। और देखिए अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र के ऋण की कमी के उपयोग के माध्यम से स्थापित किया जाएगा, जिसे राष्ट्रीय आवास बैंक के द्वारा प्रबंधित किया जाएगा और सार्वजनिक एजेंसियों के द्वारा टीयर टू और टीयर थ्री शहरों में शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए उपयोग किया जाएगा। और देखिए micro small and medium enterprises बड़े व्यवसाय और धर्मार्थ ट्रस्टों द्वारा दस्तावेजों को सुरक्षित रूप से ऑनलाइन स्टोर और साझा करने के लिए एनटीटी डिजी लॉकर को सेटअप किया जाएगा और अवसरों, व्यापार मॉडल और रोजगार की संभावनाओं की एक नई श्रृंखला का एहसास करने के लिए 5G सेवाओं पर आधारित अनुप्रयोग विकास के लिए कुल 100 प्रयोगशाला स्थापित किए जाएंगे। और देखिए दस हज़ार करोड़ रुपए के कुल निवेश पर सर्कुलर अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए गोवर्धन यानी कि galvanising organic bio agro resources धन योजना के तहत 500 नए कचरे से धन संयंत्र स्थापित किए जाएंगे और प्राकृतिक और बायोगैस का विपणन करने वाले सभी संगठनों के लिए पाँच प्रतिशत कंप्रेस्ड बायोगैस अधिदेश लागू किया जाएगा। अगला हमारा बजट का प्रश्न है कि बजट 2023-24 के अनुसार आईटीआर यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न के लिए संशोधित औसत प्रोसेसिंग समय क्या है? तो देखिए बहुत सारे लोग आईटीआर भरते होंगे, नहीं भरते हैं तो वो जान जाएंगे जब देखिए अभी तो आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बिजनेस भी करते हैं, पढ़ाई भी कर रहे हैं, ठीक है, तो वो आईटीआर वगैरह भरते होंगे अपनी दुकान वगैरह का बिजनेस के लिए, ठीक है। तो बजट 2023-24 के लिए आईटीआर के लिए संशोधित औसत औसत प्रोसेसिंग समय जो है ये 16 दिन हो गया है। देखिए केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 1 फरवरी 2023 को केंद्रीय बजट की प्रस्तुति के दौरान कहा कि आयकर रिटर्न के लिए औसत प्रसंस्करण समय तिरानवे से घटकर 16 दिन कर दिया गया है और उन्होंने कहा कि 45 प्रतिशत I T R 24 घंटे के भीतर संभाले जाते हैं। और साथ ही उन्होंने कहा कि प्रशासन का लक्ष्य अगली पीढ़ी के यूनिवर्सल IT return form लाने के साथ साथ शिकायत निवारण प्रक्रिया को मजबूत करना है। और ये चौथा प्रश्न हमारा बजट का है कि बजट 2023-24 के अनुसार संपूर्ण पर्यटन पैकेज के रूप में देश के कितने पर्यटन स्थलों का विकास किया जाएगा। देखिए ध्यान से सुनिएगा, इन पर्यटन स्थलों की संख्या कितनी है। देखिए इनकी संख्या है टोटल 50, ठीक है। यहाँ पे मैंने ठीक नहीं किया, फिर भी आप 50 याद कर लीजिए, ठीक है। तो बजट 2023-24 के अनुसार संपूर्ण पर्यटन पैकेज के रूप में देश में टोटल 50 पर्यटन स्थलों का विकास किया जाएगा। आपको बता दूं कि निर्मला सीतारमण ने संसद में केंद्रीय बजट 2023-24 पेश करते हुए कहा कि कम से कम 50 पर्यटन स्थलों का चयन किया जाएगा और इन स्थलों का एक संपूर्ण पैकेज के रूप में विकास किया जाएगा और साथ ही पर्यटकों के अनुभवों को बेहतर बनाने के लिए एक एप्लीकेशन भी जारी किया जाएगा। और देखिए, सीतारमण ने कहा कि मध्यम वर्ग के नागरिकों को विदेशी पर्यटन के बदले घरेलू पर्यटन को प्राथमिकता देने के लिए पीएम मोदी के अपील से देखो अपना देश पहल शुरू की गई है। यानी कि बहुत सारे लोग विदेशों में घूमने जाते हैं, थाईलैंड, बैंकॉक, पता नहीं कहाँ कहाँ, तो उनको जो है मतलब इंडिया में ही पर्यटन करने के लिए देखो अपना देश पहल पीएम मोदी के द्वारा शुरू की गई है। यानी कि पहले तुम अपना देश देखो और देश में <laughs> घूमने के बाद फिर जो है विदेश जाओ। और पांचवा प्रश्न कि हाल ही में किसे ब्रिटेन में इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो देखिए डॉक्टर मनमोहन सिंह को, जो कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री और रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, तो मनमोहन सिंह को भी हाल ही में इनके आर्थिक और राजनीतिक योगदान देने के लिए इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। देखिए, डॉक्टर मनमोहन सिंह को ये अवार्ड राष्ट्रीय भारतीय छात्र और पूर्व छात्र संघ के द्वारा यूके द्वारा दिल्ली में सौंपा जाएगा। देखिए, life time achievement honour Oxford और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालयों में डॉक्टर मनमोहन सिंह के योगदान को दर्शाता है। देखिए, डॉक्टर मनमोहन सिंह साल 2004 से 2014 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे थे, यानी कि 10 साल लगातार ये प्रधानमंत्री रहते हैं 2004 से 2014 के दौरान। इसको नोट कर लीजिएगा। और छठवां है कि शांति भूषण, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में मंत्री थे? तो देखिए, शांति भूषण जी मोरारजी देसाई के कार्यकाल में जो है ये भारत के कानून मंत्री रह चुके हैं और ये जो है 1977 से उन्नीस तक जो है भारत के कानून मंत्री थे और इनका भी हाल ही में नोएडा में जो है संतानवे साल की उम्र में निधन हो गया। और ये सातवां प्रश्न है कि भारतीय तटरक्षक दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो देखिए, हर साल हम एक फरवरी को भारतीय तटरक्षक दिवस मनाते हैं। देखिए, भारतीय तटरक्षक बल जो है एक फरवरी को अपना सैंतालीसवां स्थापना दिवस मना रहा है। और आपको बता दूं, तटरक्षक की स्थापना के कुछ महीने के बाद 18 अगस्त 1978 को भारतीय संसद ने भारतीय तटरक्षक दिवस को मनाने की मंजूरी दी थी। आपको पता होना चाहिए कि 1 फरवरी 1977 को इंडियन कोस्ट गार्ड यानी कि भारतीय तटरक्षक की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस यानी कि भारत के रक्षा मंत्रालय नई दिल्ली में स्थित है और इसके वर्तमान में डायरेक्टर जनरल है वीरेंद्र सिंह पठानिया और इसका मोटो है वयम रक्षामः। ठीक है, तो भारतीय तटरक्षक यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड का जो मोटो है, नारा है, ये आपका है वयम रक्षामः। आठवां प्रश्न है कि budget 2023-24 में किस वर्ष तक देश को एनीमिया मुक्त करने का लक्ष्य रखा गया है? तो देखिए, budget 2023-24 में वर्ष दो तक भारत को एनीमिया मुक्त करने का लक्ष्य रखा गया है। देखिए, एनीमिया यानी कि रक्त अल्पता जिसको आप कह सकते हैं, जिसमें क्या होता है, हमारे ब्लड में जो है आयरन की कमी हो जाती है, ठीक है। एक तरीके कहा जाता है खून की कमी हो जाती है। देखिए आयरन कम होगा बॉडी में तो हीमोग्लोबिन कम रहेगा, हीमोग्लोबिन कम रहेगा, हीमोग्लोबिन परसेंटेज डाउन होगा, समझ लीजिए आपके शरीर में जो है वीकनेस आ जाएगी, ठीक है। तो एनीमिया भारत में वर्षों से गंभीर स्वास्थ्य समस्या कारक स्थिति रही है। महिलाओं में इसका खतरा सबसे अधिक देखा जाता है। देखिए महिलाओं में खतरा इसका सबसे अधिक क्यों होता है, इसका सबसे बड़ा कारण है उनका जो मंथली साइकिल चलता रहता है, यानी कि पीरियड्स आते रहते हैं, तो उसमें बहुत सारा रक्त स्राव होता है। तो ब्लड में देखिए हीमोग्लोबिन जो आयरन होता है, ठीक है, हीमोग्लोबिन क्या होता है, एक आयरन कंटेनिंग प्रोटीन होता है, इसके बारे में आप जानते होंगे। तो अभी सीधे सीधे समझ लीजिए कि जो पीरियड्स आता है उसमें जो है काफ़ी ब्लड निकल जाता है, इसलिए महिलाओं में जो है एनीमिया होते रहता है। तो इसीलिए आपने देखा होगा सरकारी अस्पतालों में जब भी कोई महिला जांच कराने जाती है किसी भी बीमारी की, तो उसको कैल्शियम की और आयरन की गोलियाँ दी जाती हैं ताकि उसके शरीर में हीमोग्लोबिन परसेंटेज बना रहे, ठीक है। और प्रेगनेंसी के दौरान आपने देखा होगा कि महिलाओं में बार बार जो है उनका हीमोग्लोबिन टेस्ट किया जाता है ताकि उनके शरीर में आयरन की कमी ना हो, और आयरन की गोली उनको दी जाती रहती है ताकि आयरन की मात्रा बढ़ेगी तो हीमोग्लोबिन बढ़ेगा और उनका बच्चा और जच्चा भी स्वस्थ रहेगा, ठीक है। और देखिए एक रिपोर्ट में बताया गया कि 15 से उनचास आयु वर्ग वालों में देश की सत्तावन प्रतिशत महिलाओं और 25 प्रतिशत पुरुषों को एनीमिया है। देखिए 15 साल से कम आयु की छियालीस फीसदी लड़कियों में एनीमिया देखा जाता है, ठीक है। ये एनीमिया की शिकार है। यानी कि भारत में 15 साल से कम आयु की जितनी भी लड़कियां हैं, तो इन 15 साल से कम आयु की लड़कियों में टोटल छियालीस परसेंट लड़कियां ऐसी हैं जिन जिनको एनीमिया की शिकायत है। और देखिए वित्त मंत्री ने कहा है कि इसके अलावा मुख्य स्थानों पर एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। देखिए नर्सिंग कॉलेज होंगे तभी तो जो है ये ट्रीटमेंट वगैरह हो पाएगा। तो ये चीज़ें याद रखिएगा जो मैंने आपको बताई हैं। ये आंकड़े बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और यूनिक होते हैं, किताबों में तो मिलेंगे नहीं, बस इस सेशन में आपको जो मिल जा रहा है तो यहीं पे मिल पाएगा। और देखिए नौवां प्रश्न है कि हाल ही में रिलायंस रिटेल ने किस देश के बिस्किट निर्माता मालीबान के साथ समझौता किया है। देखिए मालीबान जो है श्रीलंका का एक बहुत ही फेमस ब्रांड बिस्किट है, बहुत सारे देशों में ये बिस्किट बिकता है। देखिए श्रीलंका में ये एक ऐसा बिस्किट निर्माता कंपनी है मालीबान, जो अपने बिस्कुट, क्रैकर, कुकीज़ और वेफर सहित कई प्रोडक्ट का निर्माण करती है। और देखिए इंटरनेशनल मार्केट में इसकी काफ़ी डिमांड है और कंपनी इस समय अपना कारोबार दुनिया के पाँच महाद्वीपों के पैंतीस देशों में कर रही है। यानी कि पैंतीस देशों में मालीबान बिस्किट बिक रहा है, भारत में मिलेगा। और ये भारत में कहाँ मिलेगा, रिलायंस रिटेल में आप जाएंगे वहाँ पे मिलेगा। देखिए पहले आपने देखा होगा बिग बाज़ार हुआ करता था, तो बिग बाज़ार को फिर किसने खरीद लिया, रिलायंस ने, ठीक है। तो अब ये जो है रिलायंस ने इसको खरीद लिया जब से, तब से जो है रिलायंस अपने हिसाब से चला रहा है बिग बाज़ार को। और अब जो है बिग बाज़ार में यानी कि जो रिलायंस रिटेल होगा वहाँ पर क्या बिकेगा, मालीबान बिस्किट मिलेगा।
अब जो बिग बाज़ार था देखिए अब ये स्मार्ट बाज़ार हो गया, ठीक है। तो आप देखेंगे स्मार्ट बाज़ार लिखा मिलेगा बिग बाज़ार की जगह। और दसवां प्रश्न कि हाल ही में किस स्थान पर इंटरनेशनल फाइनेंशियल आर्किटेक्चर पर दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो देखिए अभी हाल ही में चंडीगढ़ में जो है इंटरनेशनल फाइनेंशियल आर्किटेक्चर पर दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन किया गया था और इस दो दिवसीय सम्मेलन में 20 देशों से आए 100 प्रतिनिधियों ने विश्व से जुड़ी ग्लोबल संस्थाओं के साथ साथ अर्थव्यवस्था से जुड़े हर मुद्दे पर चर्चा की, जिसमें विशेष तौर पर गरीब देशों की अर्थव्यवस्था, कोरोना काल में बिगड़ी अर्थव्यवस्था, प्रतिनिधित्व कर रहे देशों की मौजूद आर्थिक समस्याओं पर किए जा रहे काम और विश्व की बड़ी संस्थाओं के द्वारा उठाए किए जा उठाए जा रहे कदमों पर विस्तार से चर्चा की गई। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। लेकिन सबसे खास बात कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल आर्किटेक्चर पर दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन चंडीगढ़ में किया गया था, याद रखना है आपको। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। पहला प्रश्न आपके लिए कि चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में शामिल किस राज्य की झांकी को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया, बताइए। देखिए कल के वीडियो को देख के रिवाज कर डालिएगा और जो मंथली करंट अफेयर है जनवरी 2023 का, इसको जरूर पूरा देख लीजिएगा, ठीक है। और देखिए भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने, बताइए। देखिए आप कितना भी पढ़ लीजिए, अगर आप रिवीजन नहीं करते हैं पिछले दिन के वीडियो का और मंथली करंट अफेयर का, तो पूरा पढ़ाई बेकार है, क्योंकि देखिए चीज़ें भूलती रहती हैं। अगर रिवीजन कर लेते हैं, आज आप इस वीडियो को देख रहे हैं और कल इसको दोबारा अगर देख लेते हैं तो आपको हमेशा के लिए ये चीज़ें याद हो जाएंगी। तीसरा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किस सलामी बल्लेबाज ने क्रिकेट से संन्यास ले लिया, बताइए। चौथा प्रश्न है कि राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने हाल ही में किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, बताइए। और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट के अनुसार 2023 में भारत की विकास दर का क्या पूर्वानुमान है, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन आप देखें सही उत्तरों की। देखिए जो ऑस्ट्रेलियन ओपन चैंपियनशिप 2023 था, इसका मेंस सिंगल का टाइटल जीता है नोवाक जोकोविच ने। और पांचवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स मध्य प्रदेश में अभी हाल ही में आयोजित किया जा रहा है। और पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 को जीता है जर्मनी की टीम ने। और राष्ट्रपति भवन स्थित जो मुगल गार्डन था ये अमृत उद्यान बन गया है, यानी कि ये अब अमृत उद्यान के नाम से जाना जाएगा। और देखिए दक्षिण अफ्रीका के साथ भारत ने सालाना 12 चीतों को भारत लाने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हाल ही में हस्ताक्षर किया था। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त होता है और रिवीजन करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। जय हिंद, ठीक है।